Hello everyone, welcome to English Magic Study IQ. आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और नाउन्स में जो है काउंटेबल और नॉन काउंटेबल। नॉन काउंटेबल किसे कहते हैं? जो अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल नाउन्स के बारे में जो है वो डिस्कस जो है आज करते हैं। फर्स्ट है हमारे पास काउंटेबल नाउन। काउंटेबल नाउन क्या चीज़ है? जिन चीज़ों को हम काउंट कर सकते हैं, जिनको जो है हम गिन सकते हैं, जिन चीज़ों को जो है वो गिना जा सकता है, या हम ये कहें कि जिन चीज़ों के हम सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म जो है वो बना सकते हैं, ठीक है ना, यानी कि सिंगुलर से हम उसको प्लूरल बना सकते हैं, या जो थिंग्स है, कोई भी वस्तु है, किसी भी पर्सन का नाम है जिसे जो है हम काउंट कर सकते हैं। जैसे हमारे पास टेबल है, टेबल को हम टेबल्स में काउंट कर सकते हैं, ठीक है ना, हम इनको काउंट करके जो है बता सकते हैं कि कितनी है। उसके लिए टेबल्स है, कप्स है, चेयर्स है, डोर्स है, यानी कि हमारे पास जिसकी सिंगुलर से प्लूरल फॉर्म जो है जिसकी बनाई जा सकती है उसे जो है हम काउंटेबल नाउन जो है उसे कहते हैं। क्लियर है? जैसे स्टोरीज हो गया, बॉयज़ हो गया, ठीक है, बुक का बुक्स हो गया, पेन्स हो गया, ठीक है, फैंस हो गया, शर्ट हो गया, शूज़ हो गया। तो ये सभी जिन चीज़ों के जो है हम सिंगुलर से प्लूरल में जिनको कन्वर्ट कर सकते हैं उन्हें जो है हम काउंटेबल नाउन जो है वो कहते हैं। क्लियर है? चाहे हम उसको ये कहें कि जो चीज़ें हैं जिनको काउंट किया जा सकता है, जिनको गिना जा सकता है, मेन बात है जिनको गिना जा सकता है, जिनको हम गिन सकते हैं, उनको जो है हम काउंटेबल नाउन की कैटेगरी में रखते हैं। नाउन हमारा कल हो ही गया था, जिन चीज़ों को हम टच कर सकते हैं, सी कर सकते हैं और जो जिनको फील कर सकते हैं उन्हें हम नाउन कहते हैं। ठीक है, जब उनको हम काउंट कर सकते हैं तो वो जो है हमारे पास काउंटेबल नाउन की कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं नॉन काउंटेबल या हम इसे कहें अनकाउंटेबल। नॉन काउंटेबल या अनकाउंटेबल नाउन, जिनको गिना नहीं जा सकता, जिसे जो है गिना नहीं जा सकता, जिन चीज़ों को जो हम गिन नहीं सकते हैं, ठीक है, जिन्हें गिन नहीं सकते हैं उन चीज़ों के लिए जिनको काउंट नहीं किया जा सकता है, तो फिर करेंगे क्या? या तो हम इनको मेज़र करते हैं या फिर जो है हम इनका जो है इनको वो करते हैं, तोलते हैं, ठीक है, मेजरमेंट करते हैं, माप करते हैं, या फिर इनको हम तोल करते हैं या फिर इनको तोलते हैं। ठीक है, अनकाउंटेबल का क्या होगा या नॉन काउंटेबल जिसके हम कह रहे हैं, जैसे हमारे पास है फर्नीचर। फर्नीचर को क्या करेंगे, या तो हम इसको माप कर बनाते हैं, ठीक है, हमें टेबल बनानी है, कोई भी जो है चेयर बनानी है तो उसको हम माप कर बनाएंगे, मापेंगे उसको, नहीं मापा जाएगा तो उसे हम जैसे शुगर है, ठीक है, चीनी है, हमारे पास टी हो सकता है, कॉपर हो सकती है, ठीक है, जो चीज़ें हमारे पास तोल के लिए है, जिनको हम तोल सकते हैं, ठीक है, जिनको एक क्वांटिटी में हम देंगे, जब उनका माप तोल करेंगे या तो मापेंगे या तोल करेंगे तो वो जो है हमारे पास जो है नॉन काउंटेबल के अंदर जो है वो आ जाते हैं। जैसे हमारे पास है furniture, sugar, oxygen, milk, gold. Gold क्या है, हम इसका माप तोल करेंगे, ठीक है ना, मापेंगे इसको, तोल करेंगे इसका, तोल लेंगे, तोल कर ही जो हम इसको देंगे, चाहे वो ग्राम में है चाहे वो केजी में है, ठीक है ना। तो जिन चीज़ों को जो है हम नाप तोल करते हैं, ठीक है, उनको हम मेजरमेंट कर सकते हैं, तो जो है उनको जो है जो है वो कर सकते हैं, तोल सकते हैं, उन सभी को जो है हम यूज़ करते हैं नॉन काउंटेबल या हम इसे कह सकते हैं अनकाउंटेबल नाउन के अंदर। क्लियर है? तो काउंटेबल क्या है, जिनको हम काउंट कर सकते हैं, नॉन काउंटेबल जिनको काउंट नहीं कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ और है, सिंगुलर वर्ब यूज होगी, जैसे हमने फर्नीचर लिया, ठीक है ना, फर्नीचर, तो इसके साथ जब भी हम वर्ब लगाएंगे, ठीक है, तो वो जो है हमारे पास इज एम आर में से क्या होगा, इज लगेगा, वाज वर्ब में से वाज लगेगा, ठीक है ना। इसी तरह से जो हम इसको जो है सिंगुलर फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट मानेंगे। दूसरा, ये कलेक्टिव नाउन की तरह होता है, जैसे कलेक्टिव नाउन सेम चीज़ है, उसमें भी सिंगुलर वर्ब जो है वो यूज होती है, ठीक है। काउंटेबल का अपोजिट है, हम इसे इसका एंटोनिम बोल सकते हैं, ठीक है। तो नॉन काउंटेबल जो है जिन चीज़ों को नहीं काउंट किया जा सकता, और काउंटेबल जिनको काउंट किया जा सकता है, ठीक है। क्लियर है दोनों? चलिए आज का जो है लास्ट का क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारे पास जो है प्रॉपर नाउन आपको बताना है, जो किसी का प्रॉपर नाम है, जैसे दीक्षा है, इंडिया है, शाहबाद है, जून है। जून को यदि मैं मंथ बोलता, यदि मैं मंथ बोलता ये तो हमारे पास कॉमन नाउन हो जाता, ठीक है। तो इसी तरह से शाहबाद को यदि मैं सिटी बोलता तो ये कॉमन नाउन हो जाता, लेकिन पर्टिकुलर जब मैंने उसका नाम लिया है तो वो हमारे पास जो है इसके अंदर प्रॉपर कैटेगरी के अंदर आ जाता है। गुडनेस हो गया हमारे पास, एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, टेम्पल और बस हमारे पास क्या हो गया, कॉमन हो गया। टेम्पल यदि मैं नाम देता जगन्नाथ मंदिर, ठीक है ना, शिवपुरी टेम्पल, तब जो है उसका नाम आता, ठीक है ना, तब जो है उसको जो है हम प्रॉपर नाउन में रखते। बस मैंने इसका नाम नहीं दिया। यदि मैं किसी बस का, ट्रेन का जो है नाम देता हूँ, शताब्दी एक्सप्रेस देता हूँ, किसी बस का लखनऊ एक्सप्रेस बस का नाम देता हूँ, तब जो है हमारे पास जो है वो प्रॉपर नाउन के अंदर आता है, ठीक है। अदरवाइज सिंपल मैंने बस कहा तो वो हमारे पास कॉमन नाउन आ गया। इसी तरह से टाउन और सिटी, टाउन का यदि मैं किसी का नाम लूँगा, यदि मैं सिटी का नाम लूँगा, तभी जो है वो हमारे पास प्रॉपर नाउन होगा, अदरवाइज वो कॉमन नाउन हमारे पास रहेगा। गोल्ड मटेरियल नाउन था, गोल्ड सिल्वर कॉपर, ठीक है। तो हमारे पास राइट था इसके अंदर दीक्षा, इंडिया, शाहबाद और जून। चलिए आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है नॉन काउंटेबल नाउन्स आपको बताने हैं, ठीक है। तो नॉन काउंटेबल आप जल्दी से इसमें कमेंट कीजिए। तो ये था हमारा आज का सेशन। आपको सेशन अच्छा लगा तो इसको सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और लाइक कीजिए। तो थैंक यू वेरी मच।